डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, NASA ने खींची चमकते पराबैंगनी तारा समूह की तस्वीर। हाल ही में NASA ने चमकते हुए पराबैंगनी तारा समूह की तस्वीर खींची है। यह तस्वीर Hubble telescope द्वारा ली गई है। बता दें कि यह तारा समूह सबसे चमकीले तारा निर्माण क्षेत्र के केंद्र में है। गौरतलब है कि इस तारा समूह को एनजीसी 346 के नाम से जाना जाता है। यह तारा समूह हाइड्रोजन समृद्ध नेबुला N66 में मौजूद है। अब आइए जानते हैं एनजीसी 346 के बारे में। यह लगभग 200 प्रकाश वर्ष व्यास का एक तारा निर्माण क्षेत्र है। यह एक बौनी आकाशगंगा है। इसे लघु मैगेलैनिक बादल यानी एसएमसी कहा जाता है। यह पृथ्वी से लगभग दो लाख दस हजार प्रकाश वर्ष दूर है। यह मिल्की वे आकाशगंगा के बाहर मौजूद है। अब आइए जानते हैं Hubble telescope के बारे में। यह एक अंतरिक्ष दूरबीन है। इसे वर्ष 1990 में लो अर्थ ऑर्बिट यानी एलईओ में लॉन्च किया गया था। इस टेलीस्कोप का नाम खगोल शास्त्री एडविन हबल के नाम पर रखा गया है। यह वेधशाला अंतरिक्ष में स्थापित की जाने वाली पहली प्रमुख ऑप्टिकल टेलीस्कोप है। यह NASA के ग्रेट ऑब्जर्वेटरीज प्रोग्राम का एक हिस्सा है, जो चार अंतरिक्ष आधारित वेधशालाओं का एक समूह है और प्रत्येक वेधशाला एक अलग तरह के प्रकाश में ब्रह्मांड पर नजर रखती है। आइए जानते हैं NASA के बारे में। यह संयुक्त राज्य अमेरिका के संघीय सरकार की कार्यकारी शाखा की एक स्वतंत्र एजेंसी है। इसका मुख्य उद्देश्य नागरिक अंतरिक्ष कार्यक्रम के साथ-साथ वैमानिकी और अंतरिक्ष अनुसंधान को बढ़ावा देना है। इसकी स्थापना वर्ष 1958 में की गई थी। इसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है। आइए नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, Hubble telescope को वर्ष 1900 में लो अर्थ ऑर्बिट यानी एलईओ में लॉन्च किया गया था। दूसरा कथन है, हाल ही में इसरो ने चमकते हुए पराबैंगनी तारा समूह की तस्वीर खींची है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।